हलो दोस्तों आज मैं हलो दोस्तों आज मैं इमाइजिंग फैक्ट एवाउट सिलिप इन हिंदी नींद के बारे में 42 रोचक तत्वे बताने जा रहा हूं नमबर एक आज तक ऐसा कोई जवाब नहीं मिला जिस से पता चले कि हम सोते क्यों है नमबर टू इनसान अपने जीवन का एक तहाई हिस्सा यानी लगभग पचीस वर से सोने में गुजार देता है नमबर त्री जब तक बच्चा दो साल का होता है तब तक बच्चे मा के मावाप उनकी वज़ा से एक हजार पच्पन घंटे कम सोते हैं नमबर चाथ सोते वक्त अगर आपके दिमाग को लगता है कि आप किसी खत्रे में नहीं है तो वह उन आवाजों को च्छन कर निकाल देता है जो आपको नींद से जगा सकती है नमबर पाच जब आप जब आपकी नींद अलारम बजने में थोड़ी देर पहले खुल जाती है तो उसे उसे सैलियर डेंट कहते हैं नमबर चीक्स कभी कभी जब हम सोनी की कोर्शिस कर रहे होते हैं तो घंटी की टिक टक से हमें बहुत गुस्टा आ जाता है नमबर सेवन अक्सर हम दोपाहर के दो वज़े और रात के दो वज़े सबसे ज़्यादा ठकान महसूस करते हैं नमबर एट अक्सर जो लोग ज़्यादा नहीं सोते उनके हमन का इस्तर जल्दी गिर जाता है सबसे ज़्यादा समय तक लगतार जागने का रिकॉर्ड 1964 में सता सल के रेंडी गर डन बनाया था वह 264 घंटे 12 मिनाट तक जागा रहा अगर आप किसी सपने में जाग गए हैं और बापस उस सपने को देखना चाहते तो आपको जल्दी से आखे बंद करके सो जाना चाहिए विल्कुल शीदा होकर ये तरीका हर बार काम नहीं करता अपर आप एक अच्छा सबना जरूर देख पाएंगे नमबर 11 आपको जानकर हैरानी होगी कि 15% जन संकिया को नीन में बोलने की बीमारी होती है नमबर 12 हर चार साधी सुधा जोड़े में से एक जोड़ा ऐसा होता है जो अलग अलग बेट पर सोते हैं नमबर 13 जब आप खुश होते हैं तो कम नीन में काम चल जाता है नमबर 14 महात्मा गांदी अपनी इच्छा अनुसार सोते और जाग सकते थे उन्हें गहली नीन के लिए पाट मिनाट का समय ही काफी था नमबर 16 सुबा तीन से चार बज़े के बीचे आपका सरीर सबसे कमजोर होता है यही कारण है कि जादतर लोग की नीन्द में मिर्टू इसी समय होती है नमबर 15 एक्सेंस उसे कहते है जब हम नीन्द में अपने दात किटा लगते है नमबर 17 उनीस उन्ठान में किये गए एक एक्सपेरिमेंट में से पता चला कि गूट ने वेनों के पीछे तेज परकार से पढ़ने से दिमाग में चमकने वाली नीन्द और चेतना की घड़ी रिशेट हो जाती है नमबर 18 सुटेश में च्षीक मारना असमभब है नमबर 19 हम बिना खाए दो महिने तक जिवित रह सकते हैं लेकिन बिना सोए केवल 11 दिन तक जिवित रह सकते हैं नमबर 20 जापान में काम करते करते सो जाना मानी है क्योंकि इसे कड़ी मेहनत करते हुए ठक जाना समझा जाता है नमबर 1 डाइसेनिया वह हालत है जब सुबह विष्टर से उठना बहुत कठिन काम लगता है नमबर 20 बिलिया अपने जीवन का 70 परसेंट भाग सोने में बिताती है नमबर 20 घोड़ा खड़ा होकर और खरगोस अपनी आखे खोलकर सोता है नमबर 24 उनीसोंचास में डेविड एथ रोश्रन अमरीका के एक दिन के परसिडेंट बने और उन्होंने अपना जादातर समय सोने में बिता दिया नमबर 25 अप टेलिवीजन देखने से जादा कॉलोरी सोने में खर्च करते हो नमबर 26 मेने सपने में मकड़ी खाई ये एक जूटा है क्योंकि सपने में मकड़ी खाने के चांस जीरो परसेंट है नमबर 27 अमरीका में 8 परसेंट लोग नंगे सोते है नमबर 28 दुनिया मनुष्य ही ऐसा जीव है जो अपनी इच्छ से सो सकता है नमबर 29 सोते समय सास छोड़ते वक्त हमारा वदन एक पौंड यानि चारसा पचास गिरम तक कम हो जाता है नमबर 30 जब पूरा चांद लिकलता है तो इनसान कम सोता है इनके लिए आप परियावरन को जिमेदार ठहरा सकते हैं नमबर 31 जब दुनिया में कलर टीवी नहीं था तब लगभग 80% जन सिंखिया को सपने भी काले और सफेद आते थे नमबर 32 जो लोग सपने नहीं देखते उन्हें परसोनिलिटी डिजॉरेड नाम का विमारी होते है नमबर 33 परसोमीनिया एक ऐसी बिमारी है जिसमें आदमी नींद में ही हतिया जैसी संगीत जुर्म कर सकती है नमबर 34 जब डॉल्फिन और वेल सो रही होते हैं तब भी उनका आधा दिमाग जाकता रहता है उन्हें याद दिलाने के लिए की हवा लेने सतह पर कब जाना है नमबर 35 रात को सोते वक्त हम अपनी सुंगने की छम तक हो बैटते हैं जिससे अगर घर पर कोई गैस लिक हो रही हो या फिर धुएं की महक आए तो हमें पता नहीं चल पाता नमबर 36 अगर आप सुला घंटे तक लगरतार जाकते हैं तो आपका दिमाग ऐसा महसूस करेगा जैसे आपके खुन में 0.5% अलकोहल होने पर करता है नमबर 37 यदि आपने यदि आपने पूरी नीन नहीं ली तो आप वाड़ी में लेटिन की कमी होने के कारण आप ज़्यादा खाना खाएंगे नमबर 38 कभी कभी अधिक उचाई के कारण भी नीन नहीं आती नमबर 49 सिलिप एपनी एक ऐसी बीमारी है जब सोते वक्त सास रुक जाता है इनके कारण आदमी सोने से डरता है और हमेसा तनाब में रहता है नमबर 40 अगर आप रात को साथ घंटे से कमते हैं तो जुखाम होने की समभावना 3% बढ़ जाती है नमबर 41 नीन ना आने का सबसे बड़ा कारण 24 घंटे इंटरेट चलाना है तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा दोस्तों तो ये वीडियो को लैक, सैर, कमेंट और सस्क्राइब करने नहीं भूलेगा दोस्तों और हमें सपोर्ट कीज है रोमांस रोमांस इंट इंटरेश्ट एफेक्ट वीडियो लाया करूंगा दोस्तों ठैंक यूँ